रुदॉली कोत्वारी छेत्र के मुस्काबाद गाउं में ग्राम समाज की जमीन पर कबसे को लेकर दो पक्षों में हुई मार्पीप में दो मैला हुआ एक यूवक गंभी रुप से खायल हो गया ग्रामेडों की सूशना पर मौके पर पहुचे पुलिस खायलों को सामुदा एक स्वास केंद रुदॉली में भर्ती करवाया जहां यूवक की हायत को गंभीर देखती हुए चिकट्सकों ने जिलास्पताल रिफर्ण कर दिया जिलास्पताल पुहसते ही गंभी रुप से खायल यूवक ने दम तोड़ दिया सीरुदॉली ने कहा है कि मामले में तुरन धरा 307 में मुकद्वा पंचिकृत किया गया था इलास्ट गरान यूवक की मौत के बाद धराओं में बढ़ुतरी की जाएगी आरोपितों की गिरफतारी के रिए छापे मारी की जा रही है मामला रुदाली कोतवाली छेतर के मुस्काबाद गाओं का है ग्राम समाज की जमीन को लेकर काफ़ी अर्से से विवात चल रहा था वहीं आज सोभा उस वक्त जमीन पर पुवाल रखने को लेकर दोनों पक्चों की महिलाओं के बीच कहा सोनी होने लगी मामला भरता देख दोनों परिवार आमने सामने आ गए देखते ही देखते दोनों पक्चों में लाठी डंड़ा चलने लगे जिसमें एक पक्च से दिलीब गंभीर रूप से घायल हो गया गंभीर हालत में सामुदा एक्सवास के रुदावली में फर्ती करवाया गया दिलीब की हायत को गंभीर देखते हुवे चिकचकों ने जिलस पताल भेज दिया जहां इलाज के दरान उसकी मौत हो गई इसमें उची धारा में अभ्योग को तर्मीम करके और आगी विदी करवाई की जाएगी गिरफ्तारी के जो विपक्षियों की गिरफ्तारी के प्रियास किया जा रहा है गटना सुबा हम जानुवर बाद ने गए तो लोग ने गाली गुपता देने लगे तो हमने का गाली यली मत दो बस वो उठी लाटी बास लेकर हम लोग को मारने लगे उसके बाद में हमारा भाई गया उन लोगों को हाँ जोड़कर कहा मत मारो हमारे बेहनों को तो उनको भी मारे कि वो ही डर प्रे तुरंग गिर गें उसके बाद में पुलिस पहूंची तुरंट उन्लोगो घर से बाग गें हम लोग को लेकर आए खेरनफूर अस्पताल वहां सिरी पर करें यहां जिला अस्पताल को और वहाई और कहें कि जा बोल दर हम लोगों कुछ रहेगा सव नंबर बुलाओ चाहे जो बुलाओ हमारा सब साथ रह्मान और कोटेदार नफीज देते हैं कौन था यह यह को राहिमान हारे हुए पर्धान है और नफीज कोटेदार हैं हलीम नगर के यह लोग ने सब उन लोग को सिखाया है आठ दस दिन से वहां जा जाके उनके घर पे बैढ़ते थे उसके बाद मैं ऐसा कुछ किया सूबा कहा रहने वाली है हम उसकाबाद के रहने हमेरे सामने है ज़जा उटा उनके घर साहे बड़ी दूर है लेकिन जबंगे इलक्षन के वज़े से इलक्षन में हम उनके खिलाब रहें पर्धान पुराने जो रहें और रिगनफीज कोटेदार है तो ज़गा ज़गा है कि हमेरे दर्गों पर दूई बार मुकंदमा धाल लेवे षटा है अब लेवे तो नहीं पर रहें लेवे लेवेर भाई और नियाए हुई फिर साहिव उनके ऑक्षोग्याउन एक तरफा भवा है एक दूर हम अज़ दर्खार दीन है तो इसो क्याउन एक तरफा खुचों की जार राजियास मिसरागीन है और एजसे इम पर बिखन साहिब ने उनको जमानत भी नहीं दिया था फिर भी किसी तरह जमानत दे दिये कुछ उनके गलती थे ते फिर हमारी लड़की को रियतर करने का बयान कि अच्छा करके बहुत बुस्ताफाल तारिश चाते रहते से साहिब आज भी हम वहाँ पहुंचे तो साहिब हम नहीं थे हमारी लड़की थी लड़की को हमारी गाली करता दे में पिर चले आए था आप सब लो मिलके अब बताओ लड़का हमारा साहिब लड़की को बहिन के सामने गाली तो कि साहिब जाएगा नहीं जाएगा पर साहिब वही बा तो के जो हम रोगे जाने जाने तब धिखे तब एक प्रकार मुझाए रहर है निश मुझे हो जगराम जगराम और हिरा लाल जागराम शियाराम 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 शियारा अजय वार्माई